है तो लेले बाद में बहुत पड़ा तो उन्हें पितावे भीस के परिवारों में आज आ रहे ग्यान लेने के लिए आसा राम को गुरू बढ़ा है कि ज्यान लेने के लिए पड़े पड़े ड्रामा चल रहे हैं वी इंदनी आज बनाए तो आज गुरु पूर नमाया कल्सु तो पीछ ना बढ़ पाएगो किसा बनाव सासुदी को ला तो टेलीफॉन पपढ़ जाए गुरु टेलीफॉन पढ़ जाए और फिर उन गुरुमा लोक में चारों वर्णों में सबसे पहले चत्री ने तफस्या करके अपने वर्ण को जाना सभाव को जाना और फिर बागी तीनों वर्णों को इसका ग्यान दिया था कि इस रश्टी की रचना के समय मैंने ये ग्यान सूर्य को दिया सूर्य को ने अपने दादा जी है और सूर्य ने ये ग्यान किसको दिया मनु को और मनु ने किसको दिया इच्छाकु को और इच्छाकु से ये परंप्रा से छक्रियों के पास में ये ग्यान था जो आज बुक्त हो गया है उस ग्यान को मैं तुझे फिर अर्जुन को सक भी कर दिखने लगवाई और मेरे मामाजी के लड़के हो और लगवग लगवग दो चार दिन का या मैना दो मेने का अंतर है आप ने कम देडियों को कि मैं एचे ऐसा कोई तो नहीं तो नहीं यह नहीं चाहिए यह सारी प्रजा नहीं थी यह सब हर काल में थे लेकिन मुझे वह स कृष्ण जो है उस ज्ञान के वज़े से तपता हुआ अपने पूर जन्मों के सारे ज्ञानों को इसलिए याद रखता है क्योंकि वो कभी प्र्थक नहीं कभी उस अपने स्वरूप से प्र्थक नहीं ग्राज जो ग्राज जो इसको जहां जगे मिल जाए बैए दिलिश्टी की रचना के समय क्रिश्ट ने इसलिए सूरिय को घ्यान दिया था क्योंकि क्रिश्ट ब्रह्म है क्रिश्ट इस्वर है क्रिश्ट भगवान है राटवड साब मिलाने के हाथ समय रहेंगे बिना उसके नहीं जाएगे यह आप छारत बिलाएगे इसा कोई काल नहीं था हम हर काल में रहे हैं फरक इतना हैं याद ले याद तो कई लोगों को कर लगा भी नहीं तो पिछले जनम हो गया याँ एक बार हमसे एक वेक्ति बोला वज़साहब आपको पिछले जनम याद है मैंने कहें तुमको परसों का याद है बोले याद करने से याद ही जाएगा तो मैंने कहें हमको भी पिछले जनम याद करने से याद है बोले नहीं मेरे को परसों का याद है तो मैंने कहें मेरे को पिछले जनम में आप क्या थे मैंने कहें आप बताईए परसों आप में खाना खाते समय इंधर गूंखिया यह कोई बात हुई में पाता हुआ तो यह जैसा पैसा ही हुटता है हर काज में ऐसा काज निए ऐसा कोई समय ही नहीं है जब प्राण जो ए शमाप तो प्राण कमी समाप निहीं रूप बदले सह अर्दुम को क्रिश्ट ने दिया और ये बात समझाई तो कि इस बात को अर्जुन तो समझ के लेकिन क्रिश्ट और अर्जुन ने वो आपस का वारतलाब केवल उस महाभारत को जीतने के लिए नहीं गिया वलकि रोज दिन में हर्षण जो हमारे अंदर एक बंद चलता है जो हमारे अंदर एक लगाई चलती है उस लड़ाई को जीतने के लिए वह प्रितेख चंछ प्रतेःग मंस्तित पर चलती है उस लोड़ाई मजी देने के लिए गृस्टाइब को बाल बाला हो और उसी ही मार्ग पर हर्च चतनि को कृश्टि ने अर्थी कि के आरम में यह ग्यान ब्रह्माजी को दिया ब्रह्माजी ने पड़ाजी परत्राग को दिया और रावण से फिर ये ग्रामणों के पास आया और आप इनके पास जाके यह ग्यान दिया है कृष्ण ने ये क्यों नहीं कहा रही है ये आज कल अपन ले रहे हैं ने पच्छों से मंद्र में जाके यहान कृष्ण को भी ये कहन रहे हैं कि मैंने इसे इसए इनको दिल भूठ नहीं हमारा थन, हमारा सभाव, और हमारा ज्ञान, बिल्कुला, वो हमारे लिए माता की भासा को बच्छा समझता है और बालक की भासा को माता समझता जब वहुँआ च्छोटा बच्चा होता है तब उसकी मान को बता होता है कि अभी इसको पेसाब जाना है कि अभी चूर्च सो लेट में लगी है कि आ ecology और माँको देहलेता है बच्चा विसके मनमें नहीं दूर दिया प्लाण की तो अपने आप सही दिए करए के सुझा माता और कुट्र की इस भासा को । थी सब सकता है क्पिकिसी तरएके से चात रतंग रहा हमारी इता माता है और हम सब उसके बाशे पाँ कि रहे espec流 के उर शतरियाने कही 치्ट्रियान नंसे और च्प्रिय नहीं उस बच्छा हम कहां पढ़ने जा रहे हैं आगे तो कहां सुनने जा रहे हैं गीता को सुनने के लिए जिनको गीता का कोई या नहीं ही अभी गीता प्रेश गौर अप्रणाम से एक संस्ता है वहां से बोटी-बोटी किताबे निकलती हैं और कहते हैं साथ दर्म का बहुत बढ़ा के लिए अच्छी बात पर उस गीता को आप पढ़ना और फिर मुझे बताना क्रिश्टन से क्या कहा है कुछ पता नहीं चले क्योंकि गीता में क्रिश्टन अर्जुन से कहा है वो तो उस किस नाम से दिखा है महात्यम बोले साथ पहला अध्या सुनो इस अध्याइपा एक इस लोग के एक बार एक हैसे नीचे से उपर कुछ लिए विमान आया और उसमें सुन दर्वेट ये क्या जाना है कि शुरुवाद कैसे करेंगे शरखं़ में एक निजला यकाता नहीं माता-वैं मैं में कि सक वह स्भाड़ एक है और फिर करें उससे कोई पाप हो गया तो अरक्या पाप गया उस पाम के कारण ऊसको भगवाननेकां सब्सक्राइब करने तो भग्वान ने का तेरा उधार जब होगा सब्सक्राइब तो वैसे आदी जमीर में आ गई खटोला गिर गया उनका उनका लेखना नहीं और फिर ये और व्युंट को सब्सक्राइब और राजा से काा शिफ पता करो कि इन दिन द दल शचिंग तो उस समय रूख रहे का सी कोई और गर शूचना पित वाइन दून से थाली खाने के लिए के तो सुचन बढक flavor महरास जान कर तो नहीं किया लेकिने अपने मैस्टर और महैतरानी है कि जेंको दो तुढ से खाना कि कैसा जला नुकसी डिया मुझा ठीकला है कि राजाने वैश्या सी निवेदान के लेखनी देखो ऩी राजाले वैश्या से निवेदान के किया है इनका है जो खटोले का हाथ लगाया है और वापस पूसके वैस्या का सब्सक्राइब क्या है ऐसी कपोल कल्पना और कपों को धर्म का हिस्सा मान दिया चाहिए तो जो वास्पिक दरग उसको दूलो भी वाई सत्व रसंत एक साथ निचलते कभी भी देख लेना आप अमरत का कितना ही बड़ा घटो उसमें ये पून जएड़ आगा कि तो अमरत पचेगा क्या क्या स्वर्ग जैसी चीट में वैस्चा रख नहीं और फिर कहरें को और कोई वाप हो गया और प्रमाप हो गया और फुले साथ को दिल जला एक अधसी की तो फिर उपर से महां तर वेणी यह और कहती है वाप उतनी पी जैसी संपूप मतर तूटी क्या उसकर किसा वो टिल गई अर्थाद हमारी आदर्स कौन हो गई वो वैसे कभी विचार किया आपने बाद यह क्या है यह है यह है आपके धर्म की जन खोदेगा आपके प्रतेख देवी देवता आपके प्रतेख पूर्वज का जमतर सर्थ हनंती एक भजन चलता है भजन कहते हैं वैसे भजन तो क्या है क्रश्ट बगवान के लिए गाली है दो दो गूजुरियां के बीच में का डूड़ा खोड़ा खाएं वाह यह दो गूजुरियां ने वीच में कानोड़ा खा रहा है मंदिल में पंडिती खोड़ा खा रहे दरासारान खोड़ा खा रहा कर क्रिश्ट साफचात परग्रम्ह और इस्वर्थ राम के उनरहतार है क्या कोई बढ़ाई कर्श्ट में हो सकती है क्रश्ट कहते हैं कि मुझ जैसा योगेस्वर नही अरजुन मतलब क्रिश्ट योगेस्वर थे योगेस्वर इसको कहते हैं यो कहते हैं जिसकी प्राण और आत्म मिल गई है ऐसे क्रिश्ट का चरित्रानन करते समय इनका ने हाथ कापा ने की कलम नहीं कि क्रिश्ट माता जसोदा जी के पास मात्र बारे साड़े बारे साथ कर रहे हैं और इसी उम्र में वो मतुरा चले गए कंस को मार दिया और पता लग गया कि यह तो महराज सुन सेंद के कोत्र हैं और देव की वस्देव के पुत्रे हैं राज कुमारे तो इनकी तो सिक्षदिक्षण होनी चाहिए और उनको कहां बेज दिया महकाल की नगरी उज्जेंद और महां जो संदीप नी मुनी है उनके आफ़के उनकी सिक्षद को उसके बाद जीनत मर में क्रिश्ट कभी गोकु कि ने तो तवजन सिंग्यती 16108 ने आप ऐसी कपोल कल्पनाओं के कारिश पूरा के पूरा हमारे इस्वत देवता अराज देवता उनका तरिक नहिंद करने का कोई साजिस के तहिंद की है 16108 शरीर के अंदर नाडिया होती है नर्व होती है नसे होती है हमारे इस ग्रजवासा के नाड़ी नहीं बोलते हैं मसुरा साइट में नाड़ी को नारी को और इन नाड़ीों के स्वामी चे कौन वासुदेश सब सास्त्रों में लिखा है कि कर्ष्ट ऐसे उनका मस्तिस सक् चलने का मतलब यह होता है एक भी समय का अंस ऐसा नहीं है जब उसे अपनी कोई चीज भूल गया हो सब्या है अपने फूर्ण स्वरूप के साथ है इसलिए उनको 16 कलांग से युक्त और 14 के ज्याओं पर का न्यान के लिए 16108 नाड़ीों पर उनका सामित उठा हमारा काम प उन 16108 नाड़ीों को पंड़े नारी नारी से इस्त्री बना दिया और फिर बोले जाब हो तो इतनी पत्रिया थी बारे तेरे वर्स के कृष्ट महां चलेगे और बाद में लोटे दी अर्थाल बारे तेरे साल के बच्चे के लिए माताय और बहन माता बहन जैसी होती है लोगे नहीं साब राम के चर्ष्ट को कब मुफसान को जाया हूँ कृष्ण के को देख लिया अब एक क्रिष्ण ऐसा लगता है कोई इस्वर नहीं कोई अवारत शोत्रा जो किसी का खपड़ा ठाली जाए कभी क्या ड्रामा कर जाए कि चोरी पेइमानी उस्तादी सब इस बोलते हैं राम के चर्ष्ट में देखिया यह कहते हैं कि साब जब महाराय दसरजी के पास मेरी सी विश्वामित्र आये तो उन्होंने का जिए यग करना आए और यग की रक्षा के लिए राम लक्ष्ण चलिए पहले पिए बताओ कि विश्वामित्र जी यग करें और फिन रक्षा नहीं हो यह संभवेगे हैं और फिर यह उन पर रक्षा नहीं होती थी तो दो संधी के लिए उनомya कर थोड़े फिर भी तो हवन करना है ना कि ऐसा नहीं कि राम और लक्षण को आगे चलके रावन जैसे नीच आता थाई और देटों से युद लड़ना है उनको उसी अनुसार अस्त्र सस्त्र और साधन चाहिए और वो किसके पास थे विश्वाम को उनको राम को देने के लिए लक्षण को देने के लिए नाना जरूनी था क्योंकि उनकी सस्त्र शिख्षा पूरी नहीं है तब विश्वामित्र दी गए और महराज दस्त्रत से ये बात कहीं और आप कहते हैं दस्त्रत जी गिर पड़े, कूद पड़े, रोणे लगे, कुछ क्यों रोणे बीकुल दस्तरत जी गोले साम मैं ही चलता हूं दभुस्मान लेके वाह मैं चलता हूं जमाको इसमान बड़ाई हो रही है और दड़ाई हो रही है तो आती लड़ने चाहिए थे राम और रख्षण सो लाते इस सर्यू नदी को पार करते हैं पहला क्या क्या व उनको संक्णक दूरागुए वो सारा का सारा ज्यान जोन मैं देखें जैसे आज कल आप ट्रांसकर करते हो पूरी की पूरी प्रींपाई कंप्पूटर से एजिटिज ट्रांसफर हो जाती है इसको और सॉप्ट करेंगे तो ये मस्तिस्क में ट्रांस करेंगे ये सारी के सारी दिज्ञा में शुर्ण को देता हूँ लेकि इससे पहले जल्ब को हाथ में लेकर ये पृति क्या करनी पड़ेगी कि मैं जीवन भर शात्र दर्म का पाला तसरत नंदन राम से भी विश्वामित्र ने शात्र दर्म के पालन की गारंडी लेए तब उन बला वराती बला शक्तियों को शंकल्प द्वार दी फिर ये देखा कि इनके पास पहुंच गई है तो ये काम कर रही है तब कहा कि ये काम करता हूँ और तुम जो है इनका सस्त्रों का संधान करके देखो कि ये प्रिज्ञाएं काम कर रही है तब आपके रावन के मेंड़ भाई समभाए गए ताड़ी का मारी सुभाव कौण कौण थे वो समभी तब इस स्वामेश्च जी ने का हाँ अब जो है इनकी सक्तियों का आपके पास पहुच गई और इनका आप प्रियोग करने कि जा इन सक्तियों को देने के लिए किया और आगे चले दसरजी के यहाँ धनुस्यक उओ उस धनुस्यक में क्या लिख रहे हैं आपने तुमजिदाज जी लिख रहे हैं एक साथ कुरुषराम जी आगे और भगवान ब्राम ने का ओ आपको मारूना तो पाप लगेगा और हालों मा तो सूरिय बंस की अपकी रदी क्यों पाप लगेगा बेखुरुषराम जी को मार ने बुलसावा ब्रामण मतलब ब्रामण नहीं और रामण को छोटो वो तो बात की बात थी वो इंकी भुआ नहीं थी ताडिका इस उब तक तो यह पूरा सुरिय बंस करद चला गया होता है जो गलती करेगा वो पिटेगा पर जो अच्छा काम करेगा उसका पूस्त पूस्त यह क्या है यह नैसलगी तदाए इसको क्या कहते है नियाए ऐसा नहीं है कि गलत करने वाला साथ मेरा पुत्रेत वो धम है और आपका पुत्रेत उसको गंड है है हमारे चंद्रवंस के सम्राठ पांडू ने तो इतना देप्रदस को दान प्यस किया है न्याया ले ले न्यायधी खुद वादी खुद प्रतिवादी खुद और सूचना देने वाला खुद और फिर भी न्याय कर दिया को कंद्रव रिसी क्या डामा करता था जंगल में और जब कोई गल्दी पांड़ी पांड चलाया वो शेर के वाद में पोल रहा था चल गया मर जाने के बास जाता जाता कह गया और तू भी जिस दिने इसा काम करेगा तू भी मर गया को कोई बान हमने सोचा बहुत बड़ा ग्यानवान था साथ स्राफ देगे हो रे जो स्राफ देगे वाड़े ने ग्यानवान भी नहीं होते हैं पाड़ा मान जिल किसी के पास में मोबाइल पर टॉक टाइम चार से रुपे का और पर हमारे घन पर सिंदिराटोर साथ की तरह करें करें लिए लगां प्रदान कुंत्री को और लगा के वाया आदा गटा दर्दें विदेश को फोन लगाकर और फिर वो टॉक टाइम खतम हो गया तो यह समझदार होए बावड़े बावड़े तपस्या से सक्ती तो आती है लेकिन इसको दूपियों करनों स्राफ देग तो जितने भी स्राफ देने वाले हैं यह हैं अधकच्रा गया है ऐसा नहीं है कि ज्यानियों की कमी हो तपस्यों की कमी हो छत्रिय समाद में लेकिन स्राफ नहीं देखें जब माता सीता स्री लंका में थी लंका में थी तो अनुमान जी गए और अनुमान जी ने देखा कि माता बहुत हो की माता जी आप एक काम करो मेरी पीट में बैठो मैं आवा आजी लेकिन आप क्या चाहरे हो कि मतलब मैं यहाद निकल भागो मेरे पास को इलाज नहीं है अरे रावन की वक मेरी होगी कि राम पर अपरी पत्र नहीं बच्छी साथ सीथा जी खुद आए ना ना तो उनका तपस्या घटे कि लड़ने पर क्या होता है आदमी की कीर्ति मौझ की सरीर से लड़ने से और बर्दान और साब देरें अपकी तपस्या घटती चली जाती है तो कुछ बचता जी ने कहा कि मैं चाहूं तो एक छड़ में पूरी लंका को बसू कर दूँ लेकिन यह काम राम काया आप जाके कहने हैं वो आजिया एक दिन रावन गुस्टा खागे चल भी दिया था तलवार लेकर कि आज इसको समाप भी कर देता हूं जोड़ा दिन्जे के कड़ने हैं तब क्या किया सीता जी तरण वोट एक दिनके की वोट करके बलो रावन इससे आगे मन बढ़ते हैं लेकिन चक्त्रियों और चक्त्राणियों ने कभी भी साफ नहीं केवल दो ने त्रावन एक च्छड़ आगे बढ़ता एक खुद वासदेव क्रिष्णने और एक मांतर नाता है इसके लाव किसी चक्त्राणियों वासदेव की बात छोड़ी है उनके पास तो कोई यह ने कम पढ़ दिया है कि तपस्या क्यों सक्ति हो तो ब्रहन है लेकिन मात्या गालदार है छोड़ा तो पहीन कहीं तो नुक् और त्रेतार द्वापर की तो बात छोड़िया इस घोर कल्यूब में कब आया जब हो गजनभी सहिद साथ सो बारे मैं और ये आपका मुहम्मद गोरी आया ग्यारे सो बाणवे में उसम्राट को रा दिया ग्यारे सो बाणवे से लेका और महराजमान सिंह का गुए है जाए बंद्रे सो के आसपास मतलब साड़े तिन सो साल तक हम लोगों ने तोप के आगर तनवार चाहिए लाठी चाहिए तीर चाहिए तोपों के आगर सौर ये कितनी जबतत ज्वाला उठी लोग चले और तोप के आगर आगए कि चला तरी तोप में कितनी दमै कितनों को मारेगी एक लाक की फोज़ लेके आ रहा है एक प्रश्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार् मैं मैं दिकाल का मैं दिया है आधु ली कालब दिया乾 truths céu क्यूंब किशित नहीं देखा हैं दी नहीं त्र भनडान लगते कि नहीं लगते हमें से खूյह इंदेख安 है थै तु मित रह Burada कर ने लह देखा है नहीं देखा अफान देखाता अधिक हो नेंदोicles हर उनका कभी बता देता कि एक ताभी याहए रार्ए प्रमत्र कि जब किया जाता है इसे एक्जांपल दी लोगों की सामने आए लोब आउड में तो लेके और हमारे लाटी लोड़े और लड़े लड़े अधिकांद शूलप्तर जीत हुए गोवित लड़ा जब नीचे बैट रहे हैं पर नजदीक तो कट ऐसे ऐसे यूद्ध लड़े जिन में कोई जीन की संभावन है नहीं हार मिश्चित जब एक लाक आत्री से पत्सीज लड़ेंगे बीस लड़ेंगे तो हार मिश्चित है ना लेकिन लडाई से मना नहीं मूह नहीं मोड़ा सौर माम नहीं खूब प्रियास किया धाई जार साल तक माभारत से लेकर गौतम बुद्र मालक स्वामी तक नहीं मिठा लड़ेंगे दैक्तों के रूप में राख्षतों के रूप में रावन द्यां परस्णाम जैसे युद्धा हुए कोई काम भी फिर शिकंदे जैसे आये उनक जाने डिली पर बैठने वाड़े कि अधिन नहीं हो जाते हैं सारे लोकल गवर्मेंट अंग्रेजों के जाने तक करीब करीब मारे बासती विसल्मानों से नीविटे अंग्रेजों से भी शुग के सो साल भी आजम बाद में मुसलमानों ने एक सोद किया है जो लोगों को हम विद्वान लोगों पो बुलाया अपर भून चालू था उसने एक नवरत्म नाम से एक सभाव रखी थी जो नवरत्म अपने दरबार में रखता था उनमें साथ एक आश्पंडे जीती अब यह इंसे पूछो तो यह कहने नहीं साब वो तो संभीत गाते थे वो तो यह करते वो कुछ नहीं करते थे वो अकपर को सला दिया सलाकार मंडर थे क्या सला दिया करता था अकपर ने इस बात पर सोद करवाया हम लोग राज के लिए लड़ता था मुसल्मान किसके लिए लड़ते थे राज के लिए लड़ते थे और महां लड़ते थे जीत में या वहां आगे लिए लगती है कि सो से पांच लड़ जाते हैं एक लाग से अजार लड़ जाते हैं इनका पता है इनकी इनका पता करते हैं तो इनके राजपुरुईतों को बलाए गया है उन्होंने बोला वही देखो ऐसा है इसमें दिमाग लगाने की दूट नहीं है ये लोग ने जीत के लिए लड़ते हैं ने राज के लिए लड़ते हैं ये लड़ते हैं धर्म के लिए लड़ते हैं कि तब जो नौर अत्रों थे ये खड़े हो एंपुल साव इसका समश्चा क्या बोले क्यों वह हम भर धर्म को दूसित कर दें या भर दोशित करने हैं किस्तान ये भूमिया है हमारे कुल पूर पूर्पूर्शों की अराधन है दूप बत्ती है ऐसा लगता है जिसे सजीव होकर हमको आदेश दे रहे हैं इनको सब को बंद है और इनको नए नए देवी देवता है और ऐसे देवी देवता दो जिनके जीत को स्वाथ बढ़िया ह हुद्री खाते हैं और इंको इसी देवी पीते हैं और इनको है कि दो सबस्काव जिसकार होएं दो सब्सक्रेण करेंशनकिकरण नित करुए तो आज नहीं करूगे आज इंवारे जाओंगे मान लिजा है आज आप सोब्लेट नहीं जाओगे दिन पर बज़ुकर नाओए डिन बर परिशाल कि कहांगे नहीं बूंगे बने ये क्या करमें नित्ट कर्म एक है नियमनतिक कर्म में क्या होता है त्जब để' सको और सास्त कया करते है नच All Stars को को योगोश्ची स्विल्ध इसंग इस gözthere एक सेन हाधिकारी को आदेस मेले शामने वाले में गोडी मार दो ऑर उसमें मार दिते सजा किसको हुझी ? डिलते हैं सेन जो कुक्या सेन हाधिकारी ? सेन आदेस देते है में वड़े देखने जो और देखते हैं गोडी चलवा दी , नो बाईकार सेवत्से drug यह जो जिस अफ्तर ने गोड़ी चलाई उसका कोई नाम द्यानता है गा और ने उसका कोई दोस्त जिस ने चलवाई जो अब इंगे रहे सरकार दिन चलवाई उनको आज भी गाड़ी पढ़ दिया आज पढ़ेंगे पिटेंगी है तो नेमेतिक करम का दोस्त नहीं होता है यह बात सब ठाकर दंपे तो पंड़ा चीन हो नेमेतिक करम को ब्रेश्ट करने के लिए ऐसा है कि ठाकर-साद आरूपयों को नहीं नहीं कैसे गी दान कम नहीं है प्रसाद नेमेतिक कर्म कोई दोस्त नहीं होता है और फिर पढ़ गई इसाथ फिर तो पाद आगे तो कि यह नेमेतिक कर्म के बहाने को अब आप यह देखो आपने दारुपीनी मास का अब आप थाकुछी गोग लगा सकते हो क्या बच्छी कोई चांस कि गणेश जी का मंत्र बोल सकते हो क्या अनुवान जी की पूजा कर सकते हो क्या